दोस्तों नमस्कार, study job line में आप सभी का स्वागत है। Rajasthan police constable new vacancy 2021 के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और डिटेल एडवर्टाइजमेंट का तो मैंने वीडियो बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाके आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यू syllabus और कंप्लीट Exam Pattern की। दोस्तों syllabus और एग्जाम से जुड़ा एक भी डाउट अगर आपके मन में है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। न्यू syllabus की कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक और खास इंफॉर्मेशन, Dhurina ऐप पर सुभाष सारण सर आपके लिए लेके आए हैं rajasthan police constable भर्ती का कंप्लीट बैच। यहां पर दोस्तों आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। Dhurina App Download करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और फिलहाल सीमित समय के लिए आपको इसके ऊपर स्पेशल डिस्काउंट भी दिया जा रहा है, तो जल्दी जाके आप इसमें ज्वाइन करके घर बैठे rajasthan police एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करेंगे आपकी डिटेल syllabus की। देखिए दोस्तों इस बार सबसे पहले तो rajasthan police की भर्ती के एग्जाम में थोड़ा चेंज किया गया है। ठीक है दोस्तों, पिछली जो भर्ती थी या उससे पिछली भर्ती, जो भी rajasthan police की भर्तियां हुई हैं उन सभी में एक क्वेश्चन आधा नंबर का होता था, यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन का पेपर होता आपका और पिचहत्तर नंबर का, यानी एक क्वेश्चन आधा नंबर का। लेकिन दोस्तों इस बार है जरा थोड़ा बदलाव और इस बार एक क्वेश्चन को कर दिया गया है एक नंबर का, यानी अब आपका डेढ़ सौ परसेंट का यहां पर पेपर आएगा और डेढ़ सौ ही नंबर का होगा। ठीक है, तो दोस्तों यहां पर यह बदलाव है। इस बार cut off, final cut off 200 number के अंदर से रहेगी। दोस्तों यहां पर देखिए लिखित परीक्षा डेढ़ सौ नंबर की है, तो अब हम आपको लिखित परीक्षा की पूरी जानकारी देते हैं। सबसे पहले दोस्तों बेसिक इंफॉर्मेशन आपकी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे डेढ़ सौ नंबर के और दो घंटे का टाइम आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन को करने के लिए दिया जाएगा। तो एक क्वेश्चन एक नंबर का है, लेकिन अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो negative marking आपकी एक बटा चार है। ठीक है, पच्चीस परसेंट अंक काट लिए जाएंगे, यानी हर एक गलत क्वेश्चन पर एक बटा चार नंबर आपका कट जाएगा। तो दोस्तों अब आप देखिए यहां पर कंप्लीट syllabus चार पार्ट में आपका पेपर दोस्तों डिवाइड है। डेढ़ सौ टोटल क्वेश्चन आएंगे, इन डेढ़ सौ क्वेश्चन में से चालीस क्वेश्चन यहां पर रीजनिंग और आपके कंप्यूटर के होंगे। ठीक है दोस्तों, रीजनिंग और कंप्यूटर दोनों एक ही पार्ट में है, तो साठ क्वेश्चन है इसमें साठ नंबर के। पार्ट बी में आपका इंडिया जीके और करंट अफेयर और साथ ही जनरल साइंस, ये तीनों ही चीजें आपकी पार्ट बी में शामिल हैं। इसमें पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस नंबर के होंगे। पार्ट सी में महिलाओं बच्चों से जुड़े अपराध दस क्वेश्चन दस नंबर और पार्ट डी यानी सहज इसे कहें तो इसमें कंप्लीट राजस्थान जीके होगा पैंतालीस क्वेश्चन पैंतालीस नंबर के। अब दोस्तों देखिए बस सबसे पहला सवाल आएगा कि क्या इन सभी पार्टों में पास होना जरूरी है, क्योंकि दोस्तों यहां पर देखिए काफी सारे जो rajasthan police की एक पिछली भर्ती थी उसमें यह नियम था कि हर पार्ट में पास होना जरूरी है और काफी सारे विद्यार्थी बी पार्ट की वजह से बाहर हो गए थे।
अब दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं, ये बात दोस्तों साफ साफ बताई गई है कि आपको कुल 40 परसेंट परसेंट नंबर लाने हैं, ठीक है, यानी अलग अलग पार्ट में पास होना जरूरी नहीं है। तो दोस्तों यहां पर बताया गया है कि 40 प्रतिशत अंक आपको अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लोगों के लिए 36 परसेंट, ठीक है। तो जो जनरल वाले कैंडिडेट्स है, ओबीसी वाले, उनके लिए 40 परसेंट नंबर कम से कम लाने जरूरी है, चाहे किसी भी जिले से आप फॉर्म भरो, इससे कम कट ऑफ नहीं जाएगी। और अगर अगर आप यहाँ पर एस सी एस टी से हैं तो छत्तीस परसेंट, ठीक है। अलग अलग पार्ट का कोई नियम नहीं है, टोटल आपको एक साथ पास होना है, चाहे एक पार्ट में आपके जीरो नंबर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब दोस्तों देखिए, देखेंगे कंप्लीट आपका syllabus एक एक टॉपिक वाइज। तो दोस्तों पहला यहां पर पार्ट आपका रीजनिंग का और साथ में आपका कंप्यूटर का, ठीक है। दोस्तों रीजनिंग और कंप्यूटर में आपका क्या क्या पूछा जाएगा, देखिए सबसे पहले यही देख लेते हैं। तो कंप्यूटर की बात करें तो देखिए कंप्यूटर में आपके माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हो गया, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, इसके अलावा इंटरनेट और साथ ही यहाँ पर कंप्यूटर से जुड़े जो बेसिक नॉलेज के क्वेश्चंस होते हैं, जैसे मान लो कंप्यूटर में कोई उपकरण है, सीपीयू है, माउस है, कीबोर्ड है, इन सब के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक आपकी शॉर्ट कीज पूछी जाती है, ठीक है। यानी कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में इस वर्क के लिए शॉर्ट की क्या होगी, ऐसे करके क्वेश्चन कंप्यूटर में पूछे जाते हैं। टोटली आपके बस चार पांच टॉपिक्स ही हैं, उनसे बाहर कंप्यूटर के क्वेश्चन नहीं आते हैं, यानी बहुत ज्यादा डीप में जाने की जरूरत आपको नहीं है, बस बेसिक नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में तो दोस्तों वही सब टॉपिक्स हैं जो सभी भर्तियों में होते हैं, इसमें कोई चेंज नहीं है। लेकिन हाँ लेवल की बात करें तो नॉर्मल लेवल होता है, ज्यादा हार्ड रीजनिंग नहीं आती है। इसके अलावा दोस्तों बात करें अब पार्ट बी की, इसमें आपकी इंडिया जीके और जनरल साइंस होगी और करंट अफेयर्स भी आपका शामिल होगा। तो दोस्तों यहां पर देखिए इसमें काफी सारे विद्यार्थियों को प्रॉब्लम होती है, ठीक है दोस्तों। पार्ट बी में बहुत विद्यार्थी अटक जाते हैं, लेकिन दोस्तों यहां पर देखिए इस बार ऐसा कोई नियम नहीं है कि इसमें आपको पास होना जरूरी हो तो आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। बस आपको रेगुलर करंट अफेयर्स के ऊपर ध्यान देना है। इसके अलावा जनरल साइंस की बात करें तो जनरल साइंस आपको बेसिक जो क्वेश्चन हैं बस वही पूछे जाएंगे और जीके में आपको जितने भी टॉपिक्स हैं, जैसे हिस्ट्री हो, चाहे संविधान हो, आपकी जो भी यहाँ पर देखिए अर्थव्यवस्था से जुड़े क्वेश्चंस हो, जो भी आपके टॉपिक्स हैं चार पांच, इन सभी को आपको अच्छे से पढ़ना है। जो ल्यूसेंट की एक बुक आती है वो भी आप पढ़ सकते हैं, कंप्लीट आपकी तैयार हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों पार्ट सी महिलाओं बच्चों से जुड़े अपराध, तो दोस्तों देखिए इसकी टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी, ठीक है दोस्तों। पार्ट सी की टेंशन तो बिल्कुल ही मत लेना, मैं आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा, उससे बाहर आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। पार्ट सी में बिल्कुल सीमित क्वेश्चन हैं, इसमें महिलाओं बच्चों से जुड़े जो अपराध हैं उनके लिए कुछ कानून है और उनमें क्या क्या सजा दी जाती है, ऐसे करके बिल्कुल एक लिमिट syllabus है थोड़ा सा ही, वो अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको बाहर उसे पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा। पार्ट यहां पर लास्ट की डी की बात की जाए तो दोस्तों राजस्थान जीके आपको कंप्लीट पढ़नी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। राजस्थान जीके में आपको फुल मेहनत करनी है क्योंकि 45 नंबर का ये पार्ट है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों देखिए रीजनिंग और कंप्यूटर वाला जो पार्ट है ना, उसमें सभी विद्यार्थी अच्छा स्कोर कर देते हैं, लेकिन राजस्थान जीके और इंडिया जीके ये दो पार्ट तय करते हैं कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्योंकि रीजनिंग काफी आसान आती है और पार्ट सी महिलाओं बच्चों से जुड़े अपराध, इसमें भी 10 नंबर का है, तो इसका भी इतना बड़ा योगदान नहीं होता। लेकिन राजस्थान जीके और इंडिया जीके के ऊपर आपको अच्छे से दोस्तों फोकस करना है। ठीक है दोस्तों, यहां पर देखिए आपके 5 गुना विद्यार्थी फिजिकल के लिए पास किए जाएंगे, तो आपको वैकेंसियों से 5 गुना विद्यार्थियों में शामिल होना है अगर आपको फिजिकल के लिए आगे जाना है तो। ठीक है दोस्तों, इससे जुड़ा देखिए और कोई सवाल आपके मन में हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैंने आपको syllabus और Exam Pattern से जुड़ी पूरी जानकारी दी है और साथ ही ये भी आपको बता दिया कि आपको कैसे क्या क्या पढ़ना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए इस वीडियो में इतना ही। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। rajasthan police भर्ती से जुड़ा बहुत सारा स्टडी मटेरियल मैं आपको बिल्कुल फ्री में अवेलेबल करवाने वाला हूं, तो अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको बिल्कुल फ्री में स्टडी मटेरियल मिल जाएगा और घर बैठे आप अपनी rajasthan police भर्ती की तैयारी कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।